तो चलिए आज बनाते हैं मेथी का बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी पराठा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। इसे बनाना काफ़ी आसान है। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए methi ka paratha बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक मुट्ठी मेथी लेना है, इसके पत्ते को हमें तोड़ लेना है, हमें इसमें डंठल नहीं डालना है। इसे हमें दो तीन पानी धो लेना है और इसे हमें बारीक कट कर लेना है। थोड़ा सा धनिया पत्ते को भी हमें बारीक काट लेना है। दो हरा मिर्च को हमें बारीक कट कर लेना है। अभी हमें एक बड़ा बर्तन लेना है, इसमें हमें कटे हुए मेथी के पत्ते, धनिया पत्ता और हरा मिर्च को डाल देना है। और अभी हमें इसमें डाल देना है एक कटोरी गेहूं का आटा। ये वज़न में लगभग 200 ग्राम गेहूं का आटा है। और अभी हमें इसमें डाल देना है चार चम्मच बेसन। बेसन से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। अभी हमें आधा चम्मच अजवाइन मंगरेला हल्का क्रश करके डालना है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से बहुत ही अच्छा इसमें कलर आ जाता है। वन फोर चम्मच लाल मिर्च पाउडर। सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। और अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। एक बार इस तरीके से methi ka paratha ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे बनाना काफ़ी आसान है। अभी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाना है। एक बार में हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे मिक्स करना है। इसका डो हमें एकदम सॉफ्ट लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं लगाना है। जितना सॉफ्ट आप डो लगाइएगा उतना ही सॉफ्ट आपका पराठा बनेगा। इसीलिए इसे कड़ा नहीं बनाना है, यानी हार्ड डो नहीं लगाना है। अगर डो को आप कड़ा लगाइएगा, हार्ड लगाइएगा तो उसका पराठा थोड़ा हार्ड बनता है, उतना सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो अभी आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसका डो एकदम सॉफ्ट है। अभी मैं इसमें लहसुन और अदरक डालना भूल गई थी, तो मैं इसमें एक चम्मच कूटी हुई लहसुन अदरक डाल रही हूँ। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं, आप पहले भी डाल सकते हैं। मैं पहले डालना भूल गई थी, इसीलिए अभी डाल रही हूँ। इसे हमें मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं कितना सॉफ्ट डो लगा है। इसे हमें पाँच से सात मिनट के लिए रेस्ट पे रखना है, जिससे ये काफ़ी सॉफ्ट बन जाएगा और पराठा एकदम मुलायम बनता है।
सात मिनट हो चुका है इसे रेस्ट पे रखे हुए। तो अभी हमें इसमें सूखा आटा ले लेना है। इसका हमें लोई तोड़ना है। आप इसके साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। जितना बड़ा पराठा बनाना चाहते हैं उतना बड़ा लोई को तोड़ें, जितना आप छोटा पराठा बनाना चाहते हैं उतना छोटा लोई को तोड़ें। और अभी हमें इसे सूखे आटे में डीप करना है और इसे हमें एकदम पतला बेल लेना है। तो देख सकते हैं ये बेल चुका है। तो अभी हमें इस पे घी लगा देना है। आप तेल भी लगा सकते हैं। और इसे हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और वापस हमें घी लगा लेना है और इसे हमें सूखे आटे में डीप करना है और इसे हमें बेल लेना है। मैं इसका ट्रायंगल पराठा बना रही हूँ। हमें इसे पतला ही बेलना है, बहुत ज़्यादा हमें मोटा नहीं बेलना है। तो अभी आप देख सकते हैं पराठे अच्छे से बेल चुका है। आप इसे सर्कल शेप में भी बना सकते हैं, जिसे बनाना काफ़ी आसान होता है, काफ़ी झटपट बन जाता है बहुत ही कम टाइम में। हमें एक लोई को सूखे आटे में डीप करना है और इसे गोल हमें बेल लेना है। जैसे रोटी बनाने के लिए बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। इस तरीके से भी आप इस पराठे को बना सकते हैं, जिसे बनाना काफ़ी आसान होता है। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है तवे को। तवा गरम हो चुका है, तो अभी हमें इसमें पराठे को डाल देना है। थोड़ी देर बाद हमें इसे पलट लेना है। दोनों साइड से हमें हल्का इसे पकने देना है। दोनों साइड से हल्का पक चुका है, तो अभी हमें इसे पे घी लगा देना है। आप तेल भी लगा सकते हैं। एक साइड लगाने के बाद हमें इसे पलट लेना है और दूसरे साइड भी हमें घी को लगा लेना है और दोनों साइड से हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी पराठा बनकर तैयार है, methi ka paratha. मैं इसे चटनी और सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही बढ़िया बना है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.